Hi guys, myself Ashish Kumar, civil engineer. आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल hello Sir. आज के वीडियो में हम देखेंगे कि किसी भी आपका स्क्वायर शेप का Steel bar है उसका वेट कैसे ज्ञात करेंगे। आप जानते हैं कि Steel bar आपका अलग अलग टाइप के शेप में होता है, तो आज हम सीखेंगे स्क्वायर टाइप का शेप रहेगा तो उसका वेट कैसे ज्ञात करेंगे। तो आइए हम देखते हैं। आप देख रहे हैं कि इसका जो डायमेंशन दिया हुआ है, ए जो है आपका फिफ्टी एम एम और बी भी क्या है आपका फिफ्टी एम एम है, क्योंकि ये आपका स्क्वायर है, स्क्वायर है तो बोथ साइड का भुजा क्या रहेगा आपका सेम रहेगा, और लेंथ जो है आप, आपका एक मीटर का है। तो आइए हम इसको कैलकुलेट करेंगे। तो आप जानते हैं कि वेट बराबर आपका क्या होता है, वेट बराबर आपका वॉल्यूम इंटू डेंसिटी होता है। डेंसिटी जो है आपको ज्ञात है कि स्टील का जो डेंसिटी होता है अठहत्तर सौ पचास के जी पर मीटर क्यूब, यानी डेंसिटी जो है आपको ज्ञात है स्टील का कितना अठहत्तर सौ पचास के जी पर मीटर क्यूब। हमें यहाँ ज्ञात करना है वॉल्यूम, यानी ये आपका स्क्वायर शेप का जो Steel bar दिया हुआ है उसका वॉल्यूम क्या होगा। तो पहले हम वॉल्यूम इसका ज्ञात करेंगे। तो वॉल्यूम बराबर आप जानते हैं कि इसका एरिया इंटू लेंथ, ये आपका एरिया हो गया और ये लेंथ। तो आप देख रहे हैं कि इसका एरिया कितना है, ये आपका दिया हुआ है फिफ्टी एम एम। हम क्या करेंगे कि जो डायमेंशन दिया हुआ है उसको हम मीटर में कन्वर्ट कर लेंगे। आप देख रहे हैं कि डायमेंशन जो है आपका, जो इसका ये आपका जो साइड दिया हुआ है वो आपका फिफ्टी एम एम है। आप इसको मीटर में चेंज कीजिएगा तो मीटर में चेंज करने के बाद क्या होता है zero point zero five metre, और बी भी आपका कितना है फिफ्टी एम एम है, तो मीटर में इसको भी चेंज कीजिएगा तो zero point zero five metre, और लेंथ जो आपका है ऑलरेडी मीटर में दिया हुआ है। तो आप देख रहे हैं कि यहाँ पे ए साइड भी पता है, बी साइड भी पता है और लेंथ भी पता है। तो वॉल्यूम आपका हो गया area zero point zero five गुने जीरो पॉइंट जीरो फाइव और लेंथ का वैल्यू कितना है आपका वन मीटर। अब इसको आप मल्टीप्लाई कीजिएगा, पचास पच्चीस गुने वन पच्चीस। आप देख रहे हैं कि पॉइंट जो है टू डिजिट यहाँ है, टू डिजिट यहाँ, तो ये आपका आ जाएगा zero point zero zero two five ये मीटर क्यूब। अब आप आसानी से क्या है वेट कैलकुलेट कर सकते हैं। तो आप वेट बराबर आप लिखिएगा वॉल्यूम इंटू डेंसिटी। तो आपका वॉल्यूम कितना है zero point zero zero two five G, volume zero point zero zero two five metre cube, और आप देख रहे हैं कि डेंसिटी जो है आपका अठहत्तर सौ पचास के जी पर मीटर क्यूब। जब आप इसको मल्टीप्लाई कीजिएगा तो मल्टीप्लाई करने के बाद ये डाटा आपका आ जाता है उन्नीस पॉइंट सिक्स टू के जी। तो आप देख रहे हैं कि बहुत ही इजी तरीका से किसी भी स्क्वायर शेप का जो Steel bar रहेगा आप उसका वेट ज्ञात कर सकते हैं। धन्यवाद।